Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 22 सितंबर 2024 दिन रविवार, अश्विन मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, पंचमी तिथि रहेगी दोपहर तीन बजकर तिरालीस मिनट तक, फिर षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। कृतिका nakshatra रहेगा रात को ग्यारह बजकर दो मिनट तक, फिर रोहिणी nakshatra शुरू हो जाएगा। चंद्रमा वृष राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य कन्या राशि में विराजमान है। अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा शाम को चार बजकर छियालीस मिनट से शाम को छह बजकर सत्रह मिनट तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। परिवार में सुख बढ़ेगा, यात्रा से लाभ होगा, मन की चिंता दूर होगी, बातचीत में अहंकार ना दिखाएं, सेहत ठीक रहेगी, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। वृष राशि, धन लाभ का योग है, रुके हुए काम पूरे करने का दिन है, प्रॉपर्टी खरीदने का योग भी बन रहा है। आपका सम्मान और बढ़ेगा, दुश्मन शांत रहेंगे, व्यापार में स्थिति अनुकूल रहेगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग गेरुआ। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मिथुन राशि, आपके खर्चे बढ़ेंगे, रोग परेशान कर सकते हैं, लोगों से उलझने से बचना होगा, भावनाओं में बहकर कोई भी काम करने से बचें, धन से जुड़े मामले में धोखा मिल सकता है, सावधान रहें, व्यापार में नुकसान हो सकता है, बहुत सावधान रहें। जरूरी टिप, नेगेटिविटी से बचें। शुभ रंग नारंगी। उपाय, किसी गरीब को गुड़ दान करें।
कर्क राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। मित्रों की मदद से काम बनेंगे। परिवार में सुख बढ़ेगा। कॉन्फिडेंस आपका अच्छा रहेगा। आप कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं। लंबी दूरी की यात्रा ना करें। व्यापार में लाभ होगा। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। सिंह राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ होगा। परिवार के साथ वक्त बीतेगा। धैर्य रखने का समय है। आवेश में आकर कोई बात कहने से बचें। प्रेम संबंधों में गहराई और बढ़ेगी। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग लाल। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। कन्या राशि, मन आपका उत्साहित रहेगा। धन कमाने के लिए योजना बनानी होगी। शत्रु शांत रहेंगे। अपने व्यवहार में विनम्रता रखें। परिवार वालों की सलाह से काम करें। कारोबार से जुड़ी कोई यात्रा ना करें। जरूरी टिप, झगड़े से बचें। शुभ रंग हरा। उपाय, किसी गरीब को पीले फल दान करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है, योगी नाम से इन्होंने सवाल पूछा है। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 4 जुलाई 2001। जन्म का समय सुबह 3 बजे, जन्म स्थान गांधीनगर गुजरात का है। इनका सवाल यह है कि ये काफ़ी समय से यूपीएससी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, इन्हें सफल होने के लिए क्या उपाय करना चाहिए? देखिए, आपने जो बर्थ डिटेल बताई है योगी नाम से, उस आधार पर आपकी कुंडली बन गई है। आपकी वृष लग्न की कुंडली है और वृश्चिक राशि है। आपका जन्म ज्येष्ठा nakshatra के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय शुक्र की महादशा चल रही है जो जुलाई 2010 से शुरू हुई है और जुलाई 2030 तक रहेगी। और शुक्र की महादशा में शनि की अंतर्दशा मई 2023 से जुलाई 2026 तक चलेगी। शुक्र आपकी कुंडली में लग्न का स्वामी है और वहीं बैठा है 4 डिग्री का। शनि आपकी कुंडली में भाग्य का स्वामी है और लग्न में बैठा है 15 डिग्री का। आपकी कुंडली के हिसाब से आपको बहुत मेहनत करनी होगी। अभी मेहनत उतनी नहीं हो पा रही है जितनी कि यूपीएससी एग्ज़ाम निकालने के लिए चाहिए। तो बहुत मेहनत बढ़ाने की आवश्यकता है। अगर आप अच्छे से मेहनत करेंगे, बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे, तब जा कर के आपको कामयाबी मिल सकती है। और इसका समय होगा जुलाई 2026 से मई 2029 के बीच में आपको सफलता मिल सकती है, लेकिन बहुत मेहनत करनी होगी। उपाय क्या करें, आपने उपाय भी पूछा है। देखिए, पहला उपाय ये है कि प्रतिदिन सुबह सूर्योदय से पहले उठें और भगवान सूर्य को जल अर्पित करें, ताकि सूर्य से आपको शुभ फल मिलने लगे। और सूर्य देवता सरकारी नौकरी के कारक होते हैं। यूपीएससी एग्जाम क्लियर करके आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए, तो सूर्य देवता को प्रतिदिन सुबह सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करके जल अर्पित करें। दूसरा उपाय, नियमित रूप से प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। आपको ऐसे उपाय बता रहे हैं जिसमें कोई धन खर्च नहीं होगा, क्योंकि आप छात्र हैं, तो प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। शनिवार के दिन, शनि आपकी कुंडली में भाग्य का स्वामी है, शनि से शुभ फल मिले तो इसलिए शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें। और आपके घर परिवार में जो आपसे उम्र में बड़े लोग हैं, उम्र में जो बड़े हैं उनको खुश रखें, अपने दादा दादी को, पिताजी को, ऐसे उम्र में जो बड़े लोग हैं सबको खुश रखिए। उससे जो आपका सूर्य ग्रह है वो और प्रबल होगा, शुभ फल देगा। तो ये ध्यान रखना है, हमें किसी से भी बातचीत करते समय घर परिवार के जो लोग हैं बड़ी विनम्रता से ऐसी बातें करनी है कि वो हमारे बात से, हमारे व्यवहार से दुखी ना हो। तो वो अगर खुश रहेंगे आपके व्यवहार से तो आपको आशीर्वाद देंगे, और आशीर्वाद में बड़ी ताकत होती है, आप कोई भी एग्जाम निकाल सकते हैं। तो ये उपाय करिए, भगवान की कृपा से आपकी इच्छा पूरी होगी। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। तुला राशि, परिवार से जुड़े मसले हल होंगे, किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होगी, प्रियजनों के साथ कुछ अनबन हो सकती है, किसी काम में ज्यादा उतावलापन ना दिखाएं, किसी को पैसा उधार ना दें, व्यापार में ध्यान देने का समय है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। वृश्चिक राशि, नई योजना तैयार करने का समय है, उन्नति के रास्ते बनेंगे, अपने ज्ञान और हुनर को बढ़ाने का टाइम है, जल्दबाजी में कोई निवेश ना करें, रिश्तेदारों के सहयोग से बिजनेस ना करें, व्यापार में और ध्यान देने की जरूरत है। जरूरी टिप, उतावलेपन से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं।
धनु राशि, किसी से लड़ाई झगड़ा हो सकता है। आज सावधान रहने का दिन है। पैसा उधार लेकर कोई काम ना करें। यात्रा से बचना होगा। दाम्पत्य जीवन में मतभेद ना बढ़ने दें। अपने खर्चों को कंट्रोल में रखें। व्यापार में परेशानी आ सकती है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। मकर राशि, मन में बेचैनी रहेगी। परिवार वालों से सहयोग मिलेगा। जो काम आप कर रहे हैं उसे पूरा करें। लोग क्या सोचते हैं उस पर ध्यान ना दें। कोई मित्र धोखा दे सकता है, सावधान रहें। व्यापार में लाभ की स्थिति बनेगी। जरूरी टिप, धैर्य रखें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को फल दान करें। कुंभ राशि, कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी। आज कोई बड़ा सौदा करने से बचें। अपनी बात पर अड़े ना रहें। लोगों के सुझाव मानने से लाभ होगा। अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा। व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को पीले फल दान करें। मीन राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। अपने समय का पूरा उपयोग करना होगा। जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी। शत्रुओं को लेकर लापरवाह ना हो। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका आने वाला समय शुभ हो। नमस्कार।